कहां हो रहा है कैसे हो रहा है उसको मैं कैसे बचा सकता हूँ एक राजा का ये करतेव बनता है निश्चित जुकेंगे और ब्रजबूसन सरण अगर इस तरह से ये जाच करकर गिर्फदार नहीं करते हैं और अगर सरण जी नेरेट में आकर करके इस बात को कह जाए तो एक कां कि जा कुछ और हो सकता है कि नमस्कार आप देख रही है नेक्स्टाइण यूस पॉलिटिकल बाइट और आपके साथ मैं हूं करांदी से एक बार फिर हमारे आज की स्कास रिपोर्ट में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है आज की स्कास रिपोर्ट में कैसी वीडियो हम आपको दिखाने वाले हैं जिस वीडियो को देख करके आप सभी के सभी शौप हो जाएंगे यह वीडियो टिकरीब बॉर्डर का है जहां पर बीते कई सब बार जो है हमने किसानों को प्रदर्शन करते हुई देखा है और यह प्रदर्शन कोई छोटा मुटा नहीं होता हर बार यह एक अलग विक्राल रूप लेकर के जो है सामने निकल करके आता और तमाम किसानों की तरफ से जो भी मांग उठाई जाती है उसके सामने सरकार को जुकना पड़ता है यह वही जगह है जहां पर इतिहास में कई बार अपने पन्ने जो है वो बदल दिये हैं कई ब करतार वो बयान बाजी दे रहे हैं और सरकार से एक नई मांग के साथ अपने नई तस्वीर जो है वो दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कौन सी है यह ना तस्वीर जाने के देखें मारे खास रपोर्ट संगठन के समर्थन में कई आम जनता और जनता जनार्थन एक तरीके से बोल सकते हैं और जनता जनार्थन शब कहने का मेरा तात्पर ये है कि आज लोकतंत्र को नई संसद मिली है और हमारे राजनितिक दल ये बात हमेशा कि कहते हैं कि लोकतंत्र में जनता जनार्थन सरवो पर ही है भले ही यहां पर पोस्टर संगठन का लगा हो लेकिन संगठन बनता अंतिम में लोगों से है आम जनता से है तो कुछ सजन है मेरे साथ और इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि अब आगे क्या तो एक तो आप अपना परीचे दीजिए और उसके बाद मैं आपसे यह ज आपको समर्थन देना या किसानों की कुछ अपनी भी मांगे हैं देखे सबसे पहले तो मैं आपको अपना परीचे देदू रकम सिंग भोजी गाहों ललसाना डिस्टिक मेरट है और दूसरा सवाल आपका कि आज आप किसानों की समस्य के लिए आए है या पहलवानों को समर समर्थन देने के लिए तो आज हमारे हाई कमान से आदेश हुआ था और हमारे पूर सैनिक संग्ठनों की तरफ से भी यह हुआ था कि जादे से जादे संख्या में पहुंच करके क्योंकि हमारी जो बच्चियों के साथ अन्याय हुआ है और उनको अभी तक न्याय नह मिला पर उनको हो गया उनको शमर्थन दिया झाए लेकिन मुद्द साफ यह है कि एक तो आप गुस्सा मत हो येगा नहीं तो आप मीडिया पर गुस्सा बड़ी जलदी हो जाते हैं कि कुछ सोशल मीडिया पड़ा जाएंगेória और आज का या कल का या पर्सों के कुछ बाइट साब देखेंगे बाते सुनेंगे तो ये मुद्दा सहाब ये आ रहा है कि किसानों किसानों ने या संगठन ने कुछ संगठन ने एक तो यह अंदोलन जो महिला पहलवानों का था एक तो हाईजैक कर लिया और दूसरा मुद्धा ये है साब कि महीला पहलवानों को जन समर्थन नहीं मिल पा रहा जैसा कि संगठनों को दो साल पहले मिला था इस वज़े से संगठन भीड जुटाने के लिए आ रहे दोनों सवालों पर मैं आपकी परतिक ल कि जो आपने कहा कि उनको जन समर्थन नहीं मिल रहा आप गामों में जाकर के देखिए ये तो चंद लोग आए हैं अगर उनका एक भारी मन से संदेश जनता में चला गया तो गाउं आज सड़क पर उतरने के लिए तयार है अपनी बिट्याओं के लिए और हम और कुछ नह मान खत्रे में है इस समय और ऐसी वैसी बच्ची नहीं है वे उनोंने मैडल लिए है नाम रोशन किया है हमारे अपने माबाप का भी रोशन किया है हमारे कोम का भी किया है हमारे कहना में हिंदुस्तान का भी रोशन किया है और जब वो तिरंगा लेकर के दोड़ती है तो प ऐसा नहीं है, मैं इस बात का आपकी का खंडन करता हूँ कि आप कहते हैं कि उनको जन समर्तन नहीं मिल रहा, इसलिए संगटन होगा, देखिए, पहलवानों का कोई जादे बड़ा गुरूप नहीं है, पहलवान मुश्किल से गाव में एक या दो मिलेगा, लेकिन उसके परि कि आज देश को नहीं संसद मिल गई, पुरानी संसद के भगल में ही नहीं संसद मिल गई, एक हमारे समाज में कहावत है कि परिवार, लोकतंत्र क्या देश की पहली पाठशाला है समाज की और राजनीती अंतिम, अब इस पूरे आंदोलन में दो धुरी है, एक पहलवान ए कि ये नियाई की लड़ाई कितनी लंबी खिचने वाली है, और जब लोकतंत्र का मंदर स्थापित हो रहा है, नया लोकतंत्र इस मंदर संसद भवन मिल रहा है देश को, उस बीच सुबे हमें ये भी देखना, देखने को मिलता है कि 30 से 35 CRPF, रैपिड एक्शन कोर्स की संसद भवन तो ये 20 बना दो, संसद भवन का मतलब क्या होता है, नीतियां बनाना, किसान यूनियन राके इस्टिकेट बार बार चिला रहे हैं इस बात के लिए, कि जो कानून है, पाक्सवेक्ट में, उसे लागू करो, या उसे हटाओ, लागू करने का मतलब ये है, कि उस किसी की मत करो फिर, रागेश्ट कहते हैं, दो कानून नहीं है, एक कानून बना दो, तो संसद भवन को क्या हम इसे प्रसुत बांध लेंगे इलाके, जो ये चुने हुए, वे आते हैं, संसद, वे बैठके नीतियां मनते हैं, नीतियां वे लड़कियां बिशारी, आप भी परिवार वाले हैं, जब वे अखाड़े में लड़ती हैं, मैडले जहां से लेकाती हैं, तो मुझे तो ऐसा लगता है, मेरी बेटी लड़ रही, इसके लिए हमें अब से बहुत पहले, सटकों पर जंग लड़ लेनी चाहिए थी, ये हमारा सब्र था, जिसे ये हमारी कम ज जंग की बात हुई, विरिजबूशन शेरन सिंग ने आप बताओ, कि एक मिनट पहले सुलो, विरिजबूशन शेरन सिंग ने विनेश फोगाट को मन्थरा कहा, तो इन डारेक्ली अप्रत्यक्ष रूप से अपने आपको राम बोल ले हैं, तो कैसे देख रहे हैं इस वक्त क्या हमारी जब शेतनी देरी होगी ना हनय और में तो हमारे आम अच्छा किसा सब्एंब किया हो काया हं इनोंने पचाई ज क्या सम्मान कर रहे हैं लेकन बेrशीगाँ बेटी पढाओ तो बोली रहे हैं न बतीखाओ बेटी पढ望 इस बाचपा गवर्मीन का नारा था तो पाति देखें बेट्चिया कहां बचनी हैं का बचनी आप बोलाएं कि बच नहीं रहे हैं यह बोल रहे हैं देखो दूसरी साइट टूरे में पड़े हुई है उनको भड़ने के लिए पैसे नहीं तो कहां से उज्वला योजना आ गई वो क्या हो गया वह आज भी उसकी चुल्ले में रोटी मना रही है और हमारे बाग बगिच्चों में से लखड़िया लेकर का ती है रहा आपका सवाल बड़े भाई से सवाल करा था संसद भवन का यह आपको भी मालूम होगा पत्रकार है दो हजार चब्विस में तो संसद भवन बढ़ना ही था क्योंकि अब जो लोकसभा होगा उसमें आपके उत्रप्रदेश में भी 41 सीटे बढ़के जा रही है उसमें ही किलियर हो जाना था लेकिन नर्शिमा राओ जी ने कह दिया कि ठीक है अभी तो बहुत लंबा टाइब लेकिन मोदी जी का यही कहना है कि जी देखिए नर्शिमा राओ जी के टाइम पर परिसीमन आयोग आया परिसीमन आयोग 1980 में भी आया जो जो की जनसंख्या के 26 में जब बात होगी परिसीमन बढ़ेगा तो मोदी जी यही कह रहे है कि विपक्ष चीजों को लटका के रखता था देखिया हमाए काम तेज कर दे रहे हैं मुद्दा तो सारा यही है ना साथ जिसको अपनी पटी का लगवाने का शोक जादे होता है वो लटके हुए काम क कैसे हो रहा है उसको मैं कैसे बचा सकता हूं एक राजा का यह कर देखिया है महिलाओ का अंधोलनर पहलवानों का अंधोलन हाईर आजेक कर लिया तब कैसे नहीं सवाल बढ़ा है आने वाला है एक दो दिन में आप भी जाए आंदोलन भड़ा होगा नहीं यह कहते हैं कि जी यह पहलवानों का अंदोलन आपने कब जा कर लिया यह तो जमर्तन है उनके है थोड़ा सब्सक्राइश कर लिया कुछ कर लिया इसे थोड़ा पीछे चलो ना काम क्या है किसानों की मांग आपने सुनी पहलवानों को लेकर कि किसानों के आखों से जो दर्द छलक रहा है जाहिर से बात है उसने हल किसी का दिल जो है वो जबजोर के रंग दिया होगा मैं रहाल हम आपसे जाना चाहते हैं इस रिपोर्ट को देखने के बाद वह आपनों कि क्या तरक है कमेंटर बॉक्स में आप हमें जरूर बिताईएगा अब इक लिए बस इतना ही तेश तुनियाक तुमाम बड़ी खबरों के लिए देखते लिए नेक्स नाइए न्यूस पॉलिटिकल बाइग झाल